मेरे Channel के एक और वीडियो में आप सबका फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Jupiter Money का जो डेबिट कार्ड चार्ज फिर से रिवाइज किया गया, मतलब अब आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड में भी एनुअल चार्ज देना पड़ेगा। तो इसके बारे में यहाँ पे पूरा डिटेल में, मतलब Jupiter Money में जितने भी चार्जेज हैं सारा मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, और डेबिट कार्ड चार्ज से बचने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा मैं ये भी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप Channel में नए हैं तो Channel को Subscribe कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो ये Jupiter Money का ऑफिशियल वेबसाइट है, आप चाहें तो खुद से भी यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं। तो शुरू से हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए सेविंग अकाउंट के बारे में है, तो ये फर्स्ट वाला स्किप करते हैं, यहाँ डिजिटल ट्रांजैक्शन से चलते हैं। तो अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं जैसे एन एफ टी हो गया, R T G S, U P I, तो इसमें आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है, मतलब आप जितना मन उतना कर सकते हैं, कोई भी चार्ज इसमें नहीं है। लेकिन online I M P S payment करते हैं, इमीडिएट पेमेंट सर्विस वाला आप करते हैं यूज, तो पाँच ट्रांजैक्शन आप एक मंथ में कीजिएगा तो आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन जैसे छठा, सातवां, आठवां, मतलब ऊपर जितना भी करते जाइएगा उसमें आपको चार्ज लगेगा। अब ये चार्ज किस प्रकार है मैं आपको बता दूँ देता हूँ। जैसे अगर आप मान के चलिए आप एक हज़ार से नीचे में करते हैं तो आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं है, लेकिन एक हज़ार से लेकर एक लाख तक करते हैं तो आपको पाँच रुपया पर ट्रांजेक्शन लगेगा। मतलब आप मान के चलिए अगर नब्बे हज़ार भी भेजते हैं तो आपको पाँच रुपये ही लगेगा। मतलब जितना बार ट्रांजेक्शन कीजिएगा उतना बार पाँच रुपये पर ट्रांजेक्शन लगेगा। अगर आप एक लाख से दो लाख के बीच में करते हैं तो आपको पंद्रह रुपये पर ट्रांजेक्शन लगेगा, और अगर आप दो लाख से ऊपर का ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको सत्रह रुपये पर ट्रांजेक्शन लगेगा। अब चलिए आ जाते हैं डेबिट कार्ड चार्जेस में। इसी को अभी फिर से रिवाइज किया गया है। तो सबसे पहला बात है कि इनका जो इंश्योरेंस होता है, मतलब जब आप नया डेबिट कार्ड ऑर्डर करते हैं तो उसमें आपको दो सौ निन्यानवे रुपया प्लस जी एस टी लगेगा, और इसका जब आप रिप्लेसमेंट करते हैं तो उसमें भी सेम चार्जेस है, किसी तरह का कोई भी चेंजेस नहीं है। अब एनुअल फीस देखिए किस प्रकार से है। एनुअल फीस में आपको दो सौ मतलब एक सौ निन्यानवे यानी दो सौ प्लस जी एस टी लगेगा। There is no annual fees for first year and is applicable from, मतलब आप फर्स्ट टाइम जब डेबिट कार्ड ऑर्डर करते हैं तो फर्स्ट साल आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन उसके बाद से आप जब ये करें, मतलब अगला साल जाएगा तो उसमें आपको चार्ज लगेगा। अब आप एनुअल फीस से कैसे बच सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है कि एनुअल अगर फीस से आप बचना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा। तो एनुअल फीस से बचने के लिए यहाँ पे आपको मर्चेंट में ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा मिनिमम पच्चीस हज़ार का, मतलब जिस साल का बचाना चाहते हैं उस साल में आपको पच्चीस हज़ार का ट्रांजैक्शन करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा हुआ applicable merchant spending of minimum पच्चीस हज़ार in सक्सीडिंग मतलब जो बारह मंथ रहेगा उसमें आपको कैसे भी करके पच्चीस हज़ार का ट्रांजेक्शन करना है, या इसका अगर आपके पास वर्चुअल डेबिट कार्ड है तो उससे, या फिजिकल डेबिट कार्ड है तो उससे, तभी आप इसका एनुअल चार्ज नहीं लगेगा। फिर दूसरा बात क्या है बचने का, आपको प्रो अकाउंट मतलब इनका जो प्रो अकाउंट होता है, अकाउंट को यहाँ प्रो में अपग्रेड कर सकते हैं, उसके लिए आपको अकाउंट में दस हज़ार रुपये <clears throat> पर मंथ मेंटेन करना पड़ता है। अगर मान के चलिए अगर आप प्रो अकाउंट छः महीना तक रखते हैं, मतलब जैसे मान के चलिए अभी दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो दो हज़ार तेईस में तेईस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक अगर आप पूरा पूरी मान के चलिए छः महीना भी प्रो अकाउंट रहते हैं, मतलब छः महीना तक आप इतने दस हज़ार रुपये मेंटेन करते हैं तो आप प्रो में चेंज हो जाइएगा छः महीना के लिए। मतलब जितना मंथ आप दस हज़ार रुपये मेंटेन कीजिएगा आप, आपका अकाउंट प्रो में चेंज रहेगा। और जैसे वो मेंटेनेंस ख़त्म हो जाएगा फिर आपका नॉर्मल सेविंग अकाउंट हो जाएगा। तो अगर आप छः महीना तक प्रो अकाउंट में रहते हैं तो आपको ये जो डेबिट का एनुअल चार्ज होता है ये आपको नहीं देना पड़ेगा। फिर अगर आप छः महीना तक सैलरी अकाउंट भी रखते हैं तो उसमें भी आपको डेबिट कार्ड नहीं देना पड़ेगा। लेकिन ये आपको इंश्योरेंस डेट मतलब जब आपका कार्ड इशू होगा तब से आपको रखना है। मैं टर्म कंडीशन थोड़ा मतलब अच्छा नहीं है। और सबसे ख़राब तो ये है कि annual fees is applicable to both virtual and physical, मतलब अभी तक अभी तक मैं जितना बैंकों को जानता हूँ किसी बैंक में भी वर्चुअल डेबिट कार्ड का चार्ज नहीं देना पड़ता है, लेकिन इस बैंक में आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड का भी चार्ज देना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ, मैं जूम कर दे रहा हूँ, annual fees is applicable to both virtual and physical debit card, तो आपको देना ही पड़ेगा। आ, फिर से यहाँ पे है transaction fees if you use, हाँ मतलब कि अगर मान के चलिए आप एटीएम में ट्रांजेक्शन करना जाते जाते हैं तो फेडरल बैंक का एटीएम है तो आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा, एक महीना में कितनों बार निकाल सकते हैं। लेकिन कोई अलग एटीएम में जाते हैं तो पाँच बार आपको फ्री है, पाँच बार के बाद इक्कीस रुपये पर ट्रांजेक्शन लगेगा। अगर आप पैसे निकालते हैं तो, और सिर्फ मिनी स्टेटमेंट या बैलेंस चेक करते हैं तो ग्यारह रुपया लगेगा। अब इंडिया से बाहर अगर आप जाके पैसे निकालते हैं तो आपको पर ट्रांजेक्शन में सौ रुपया लगेगा plus three point five four x charge लगेगा। तो ये हम लोग के लिए नहीं है, जो बाहर में रहते हैं उन लोग के लिए है। ये तो वही है बाहर का चीज़। और आप मान के चलिए अगर बाहर इंडिया से बाहर में रहते हैं, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर उन चार्जों से बचना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कि आ, आपको पच्चीस हज़ार रुपये मेंटेन करना पड़ेगा अपना अकाउंट में, और प्रो अकाउंट में आपको रहना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको एक लाख रुपया या फिर आप एक लाख रुपया का मतलब जो सैलरी आता है ना, वो सैलरी आपका एक लाख रुपया क्रेडिट होना चाहिए, तब जाके आप इन चीज़ों से बच पाएंगे। तो ये खैर हम लोग के लिए नहीं है, जो बाहर में रहते हैं उनके लिए, तो इसको स्किप कर देता हूँ मैं।
अब देखिए मान के चलिए हम लोग मान के चलिए एटीएम में गए, वहाँ पे पैसा निकालने के लिए अपने एटीएम डाले, लेकिन हम लोग लिए मान के चलिए अकाउंट में बारह हज़ार है और हम लोग तेरह हज़ार डाल के निकाल रहे हैं, या मतलब जितना भी अमाउंट हमारे अकाउंट में है उससे ऊपर डाल रहे हैं तो कितना चार्ज लगेगा। तो अगर आप फर्स्ट दो ट्रांजेक्शन मतलब एक महीना में अगर आप दो ट्रांजेक्शन ऐसा करते हैं जिसमें आपका पैसा कम है और आपने ज़्यादा डाल दिया तो आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन जैसे तीसरा और चौथा चलेगा, मतलब दूसरा से जैसे ऊपर जाइएगा तो आपको पच्चीस रुपया इंटरनेशनल में लग, मतलब डोमेस्टिक में लगेगा, मतलब इंडिया के अंदर, और सौ रुपया इंडिया से बाहर लगेगा और उसमें आपको जीएसटी लगेगा साथ में। चलिए और नीचे देख लेते हैं। अब मान के चलिए अगर आप कोई भी चीज़ इनका ब्रांच में जाके, मतलब फेडरल बैंक का बैंक का अगर सामने ब्रांच है और आप जा रहे हैं तो उनका यहाँ पे चार्ज लिख रहा है। अगर आप जीएसटी मंगाते हैं, जीएसटी मंगाते हैं तो आपको मतलब जीएसटी सॉरी, अगर आप चेक मंगाते हैं तो पहला फर्स्ट चेक जो पाँच लिप का रहेगा उसमें आपको सौ रुपये का चार्ज लगेगा और इसके लिए आपका वीडियो के वाई सी कंप्लीट होना चाहिए। तो मुझे नहीं लगता ये कोई ये सब यूज करेगा, क्योंकि ये ऑनलाइन बैंकिंग है तो आप मतलब क्या बोलते हैं यूपीआई इसी वगैरह में यूज करता है जनरली। अब ये डिमांड ड्राफ्ट वगैरह मैं छोड़ देता हूँ क्या कि उनका कोई यूज नहीं है। फीस फॉर आरटीजीएस, अब देखिए अगर मान के चलिए आप ऑनलाइन तो आरटीजीएस वगैरह कर सकते हैं, लेकिन यही अगर आप ब्रांच में जाके कराते हैं तो बीस रुपये आपको पर ट्रांजेक्शन लगेगा अगर दो लाख से पाँच लाख तक का है, और पैंतालीस रुपया पर ट्रांजेक्शन लगेगा अगर पाँच लाख से ऊपर का है। तो ब्रांच वाला चार्ज मैं स्किप कर देता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कोई ब्रांच में जाके कराएगा, क्योंकि बहुत महंगा पड़ जाएगा अगर आप ब्रांच में जाके कराते हैं तो। मतलब ब्रांच में जाके किसी तरह करते हैं तो आपको एक साल में अगर आप पाँच बार ब्रांच जाते हैं तो आपको किसी तरह का चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन पाँच बार से जैसे जाइएगा आपको पर विजिट सौ रुपया चार्ज लगेगा। तो वो करना मेरे हिसाब से बेवकूफ़ी वाला काम रहेगा। अब चलिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप अकाउंट क्लोज करवाते हैं तो आपको किस प्रकार से चार्जेस लगेंगे। तो देखिए आपने अकाउंट आज खुलाया तो आज से लेकर चौदह दिन तक अगर आप इसको बंद कराते हैं तो किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन चौदह दिन से लेकर छः महीना के बीच में अगर आप कराते हैं तो आपको एक सौ अठारह रुपया प्लस जीएसटी देना पड़ेगा। और अगर आप छः महीना का बाद कराते हैं तो आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं करना पड़ेगा। तो मैं बहुत जल्द अगर आप अपना अकाउंट क्लोज कराना चाहते हैं तो उसको आप कैसे क्लोज करवा सकते हैं इस पे वीडियो लाने वाला हूँ। तो मेरे Channel में बने रहे, Channel में नए हैं तो Channel को Subscribe कर लें। और मैं इस तरह के लिए आपके कंटेंट, आपके लिए वीडियो लाता रहता हूँ, ऐसा कंटेंट जिससे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो इस Channel अभी इस वीडियो में इतना ही। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Channel को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।